नमस्कार मैं हूं सुक्रदी रोय चैटर जी और बोल्सकाई में आप सभी का स्वागत है अब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया पीड़तों को कोरोना वारस के नतीजे में कोविड नाइंटीन से प्रभावत होने का बहुत खत्रा होता है ये खुलासा कैसर पर्मानिन्ट साउधन कैलिफोर्निया की रीसर्च में साबित हुआ गौरतलिब है कि स्लीप एपनिया की दिक्कत में पीड़ते व्यक्ती की सांस सोते वक्त कुछ देर के लिए रुक जाती है इस दोरान उसके शरीर को पूरी आकसिजन नहीं मिल पाती सांस तूटने से आँख खुल जाती है और उटते ही तेजी से हाफना शुरू हो जाता है शोद करताओं ने पाया कि स्लीप एपनिया के मरीजों ने जितना लंबा सीपी एपी थेरपी का सोते वक्त इस्तमाल किया उनको कोवड नाइटीन का खत्रा उतना ही जादा कम हुआ रीसर्च से स्लीप एपनिया का इलाज ना कराने और कोरोना संक्रमण की ज़्यादा दर में संबंद उजाकर हुआ है शोद करता उन्हें रीसर्च के दौरान मोटापा पुरानी बीमारियां और दवा लेने वालों में भी कोवड नाइंटीन संक्रमण की ज़्यादा दर का पता लगाया शोद करता ये देखकर हैरान रहे गए कि CPAP थेरपी का इस्तमाल करने वाले स्लीप एपनिया के मरीजों का कोवड नाइंटीन संक्रमण दर ज़्यादा कम था उन्होंने बताय कि थेरपी का इस्तमाल एक रात में महमारी के दौरान कम से कम चार घंटों के लिकिया गया तो उससे संक्रमण के कम दर का खुलासा हुआ उन्होंने कहा कि रिसर्च आगे CPAP थेरपी के प्रत्यक्ष शाररिक लाप का समर्थन करती है उमीद करती हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा वीडियो को लाइक और शेर करें साथी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें